गाड़ी को बचा दिया दोस्तों, नहीं तो ये इस रोड से भी नहीं, ये जो जंगल दिख रहा है इस जंगल से भी नीचे जाती। ये देखिए फ्रंट से गाड़ी का क्या हाल हो रखा है, ऑडी जैसी गाड़ी और बिल्कुल कूड़े कबाड़े की तरह यहाँ पर पड़ी हुई है। गुड मॉर्निंग दोस्तों, तो कैसी है मेरी पहाड़ी यूट्यूब फैमिली? I hope आप सभी अच्छे होंगे। पहाड़ों में हो चुकी है सुबह और सुबह के अभी 7:30 बजे का समय हो रहा है। आज बारिश नहीं हो रही है सुबह से, लेकिन मौसम ख़राब है। मैं जा रहा हूँ कसैली मार्केट की तरफ दूध पहुँचाने। सुबह एक ही काम होता है, दूध लेके चलो कसैली मार्केट में, डेयरी पे देना होता है। तो मैं चलता हूँ दूध देने के लिए कसैली मार्केट। तो ब्लॉग स्टार्ट करते हैं, अपना दिन स्टार्ट करते हैं। चैनल में पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेगा हमारे ऐसे ही आने वाले लेटेस्ट ब्लॉग के लिए। तो चलिए दोस्तों ब्लॉग स्टार्ट करते हैं और सुबह का खूबसूरत मौसम आज आपको दिखाता हूँ। तो अगर आज व्यू की बात करूँ मॉर्निंग के समय में, ये आ रहा है मेरे घर से व्यू, खुला व्यू है और बादल छाए हुए हैं। देखिए आसमान में बारिश हो नहीं रही है, आज सुबह से बारिश तो हो नहीं रही है, बादल फिर भी छाए हुए हैं। रात को बारिश ही थी। और देखिए नीचे खेतों का हाल किस प्रकार हो रखा है। और मैंने थोड़ा जूम कर लिया, ऊपर टॉप में गिरी हुई है थोड़ी बर्फ़ और देखिए इस साइड को गिरी हुई है बर्फ़। ये है थकूड़ साइड, एडीथान बाबा साइड, और इसके जस्ट पीछे है रामगढ़ गागर एरिया, तो वहाँ गिरी है थोड़ी बहुत बर्फ़। तो ये है पहाड़ों में सुबह का नज़ारा, सुबह का माहौल। तो मैं निकलता हूँ कसैली मार्केट की तरफ। यह है मेरे दूध की बाल्टी। तो सीन ऐसा है, अभी मैं जा रहा हूँ कसैली मार्केट की तरफ दूध पहुँचाने के लिए और ठंडा काफ़ी हो रहा है, बारिश नहीं भी हो रही है तो, लेकिन 2-3 दिन से बारिश होके जो माहौल, जो मौसम बना हुआ है, काफ़ी ठंडा मौसम बना हुआ है। और हाथ पैरों में खासकर ज़्यादा ठंडा लग रहा है क्योंकि हाथ पैर सुन पड़ रहे हैं। तो फाइनली दोस्तों मैं पहुंचने वाला हूँ कसैली मार्केट पे, यानी कि दूध की डेयरी पे। दूध अपना फिलअप करते हैं, फिर करेंगे आपसे आगे और बातें। और मौसम देखिए, मौसम तो बंद ही पड़ा है, लेकिन क्या है कि ठंडा हो ही रहा है, पहाड़ों में ठंडा तो होता ही है। तो चलिए पहुंच जाता हूं मैं, पास में ही है कसैली मार्केट। ठंडा गजब हो गया भैया।
तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ रोड पे और सामने देखिए Mukteshwar घाटी, अभी मस्त व्यू आ रहा है, ऊपर से क्लाउड मस्त दिख रहे हैं उस पर। और यह है कसैली मार्केट, अभी सुनसान ही हुई है सुबह के टाइम में। और दोस्तों हम जा रहे हैं ऊपर, किसी बाहरी टूरिस्ट की यहाँ पे गाड़ी गिरी हुई है, मैं चलता हूँ वहाँ पर आपको दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे भीड़ भी इकट्ठा हो गई है और रोड से ये देखिए नीचे गिरी हुई है गाड़ी, पता नहीं गाड़ी कैसे गिर गई, क्या हुआ इनके साथ। काफ़ी लोग भी यहाँ पर इकट्ठा हो रहे हैं, हमें भी अभी अभी पता चला कसैली मार्केट से जस्ट 500 मीटर दूर ये रामगढ़ रोड पे गाड़ी गिरी हुई है। आप देख सकते हैं बहुत लोग यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं।
रोड से एकदम नीचे चले गई, पता नहीं क्या हुआ इनके साथ। कल रात को ये गाड़ी गिरी हुई है और देखिए कितने मोटे पेड़ बांस के तोड़े हुए हैं। बच गई ये गाड़ी, नीचे वाली रोड में जाने वाली थी इन दोनों पेड़ों के अगर बीच से निकलती।
जो तो मैं जो अल्टो वाले ऊपर से लागल में या ह्यों कत बेला रे
और देखिए लोग यहाँ पर इकट्ठा हो रहे हैं, पता नहीं हुआ कैसे क्या है, लेकिन दोस्तों एक हमें सबक दिला जाता है, ये आराम से चलना चाहिए पहाड़ों में, क्योंकि पहाड़ों में हर 4 सेकंड बाद 4 स्टेप बाद एक मोड़ आ जाता है, तो प्यार से चलना चाहिए।
नहीं तो अगर ये बीच में जो ना बीच रोड में जो।
मैं चलूँगा नीचे, अभी दिखाता हूँ।
तो दोस्तों हम रोड से नीचे और देखिए यहाँ पर गिरी हुई है वो गाड़ी। गाड़ी है ऑडी, और ऊपर या तो तेज़ स्पीड में चलने के कारण थोड़ा सा करीब 5 से 10 डिग्री एंगल था, वो मोड़ नहीं काट पाए, सीधे नीचे को ही आ गई वहाँ से ऊपर से। और देखिए पूरी डैमेज हुई है, बच गई ये गाड़ी, पेड़ों ने इनको बचा दिया, नहीं तो ये यहाँ से नीचे वाली रोड पे जाती। देखिए क्या हाल हो रखा है गाड़ी का। तो इसीलिए दोस्तों पहाड़ों में सेफ ड्राइविंग करिए, आराम से गाड़ी चलाइए। ये देखिए इन पेड़ों ने गाड़ी को बचा दिया दोस्तों, नहीं तो ये इस रोड से भी नहीं, ये जो जंगल दिख रहा है इस जंगल से भी नीचे जाती। ये देखिए फ्रंट से गाड़ी का क्या हाल हो रखा है, ऑडी जैसी गाड़ी और बिल्कुल कूड़े कबाड़े की तरह यहाँ पर पड़ी हुई है।
लिगा छल्ल लिगौ तो पेड़ भांगाजी।
दोस्तों फाइनली मैं पहुँच चुका हूँ घर पे और अभी चल रहा है लंच। लंच में खा रहे हैं चावल, देखिए चावल और दाल खा रहे हैं, साथ में हरी मिर्ची, और मेरे साथ खा रहा है कन्नू, मनु भी है।
हेलो दोस्तों।
मनु फटाफट खाना लिया अपना, जा रही है नहीं कन्नू तो ला गया।
हाँ,
कैसा हुआ है बाहर मौसम?
गंदा हुआ है बहुत हाँ,
बर्फ़ पड़ेगी। तो चलिए दोस्तों लंच वंच करते हैं। पुष्कर भी आ गया, क्या कर रहा है वे?
कुछ नहीं, खाना खाता हूँ।
खाना खा रहा है और साथ में बच्चे देख रहे हैं टीवी, खाना खाते हैं तो फिर मिलते हैं। तो फाइनली सीन ऐसा है दोस्तों, अभी बज रहे हैं शाम के 5, मैं भी उठ चुका हूँ, सो गया था दिन में, और अभी पी रहे हैं मस्त चाय। तो चाय पीते हैं और भाई लोग पास में आग सेक रहे हैं, आग वाग जला रखी है। और देखिए अभी दिन भर बारिश नहीं हुई है, आज सुबह से भी बारिश नहीं हुई है पहाड़ों पे, तो आज मौसम शायद मस्त बना हुआ है शायद। अब देखते हैं कल से यहाँ पे बारिश हो पाती है या नहीं हो पाती है। अगर बारिश नहीं हो पाई तो हम चलेंगे अपने काम पे, अगर बारिश होगी तो फिर घर ही पे रहना पड़ेगा। तो मैं पहले आपको खूबसूरत मौसम दिखाता हूँ। आसमान में क्लाउड अभी मस्त आ रखे हैं। मैं आपके लिए एक मस्त हाइपरलैप्स शूट करता हूँ, तो देखिए हाइपरलैप को और हाइपरलैप एंजॉय करिए और कमेंट में बताइएगा कि किस प्रकार आपको हाइपरलैप लगा। ये देखिए फ्रेंड, ऊपर वाली जो ये पहाड़ है, ये वाला पहाड़, इसके ऊपर से मस्त बादल अभी मूव कर रहे हैं। मैं आपके लिए एक मस्त हाइपरलैप शूट करता हूँ। फ्रेंड हाइपरलैप आप लोगों को कैसा लगा? I hope आप लोगों को ज़रूर पसंद आया होगा। तो चलता हूँ नीचे, भाई लोग वहाँ पे मस्त आग सेक रहे हैं, आग सेकते हैं। और तो दोस्तों घर से निकल गया था, थोड़ा घूम रहा था, और ये है मेरी मम्मी, और ये बना रही थी यहाँ पर बाँस, तो बाँस ले जाने के लिए आया हूँ। और मम्मी को फर्स्ट टाइम ऐसे ले रहा हूँ और मम्मी भी एकदम पोज दे रही है। तो मम्मी जा रही है घर को और मैं ये ले जाता हूँ बाँस। और मस्त मौसम अभी हुआ है, देखिए बढ़िया मौसम हो रहा है। मम्मी जो है इतने बांस काट के खुद ही ले जा रही थी, तो हम यहाँ पर पहुँच चुके हैं। मैं मम्मी को बोल रहा हूँ कि मैं ले जाता हूँ इसको, तो मम्मी वो अपना सिरवानी जो भी है उसको नीचे रखती है, तो बांस हम ले जाते हैं और मम्मी चलेगी यहाँ से पैदल। और यहाँ पर दीपक भाई भी आया है मेरे साथ में। दोस्तों इस प्रकार यहाँ पे जंगलों से घास वास बनाई जाती है जो गाय को खिलाने के काम आती है। तो बढ़िया बाजू की ये घास है, तो बढ़िया मजबूत घास मानी जाती है। तो मस्त मौसम हो रखा है अभी, और नीचे मस्त गेहूँ बो रखे हैं, बढ़िया नमी इस पर बनी हुई है। और दीपक भाई मैं और आए थे, और आसपास देखिए मस्त जंगल आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो मम्मी चल रही है घर को, हम भी चलते हैं घर के तरफ को। मस्त मौसम अभी देखिए, बढ़िया ग्रीनरी, पूरा जंगल ही है। तो चलते हैं, ये बाजू का गट्ठा मैं लेके चलता हूँ। दोस्तों हम यहाँ पे आए हुए थे, साथ में दीपक भाई भी आया है, और इसने यहाँ पे एक पानी का स्रोत खोजा हुआ है, गधेरा है यहाँ पे बढ़िया सा, हम आपको दिखाते हैं। और मम्मी जी तो हमारी चल दी हैं, लकड़ी ले ली उसने थोड़ी बहुत शाम को आग जलाने के लिए। तो मस्त अभी माहौल बना हुआ है। ये जो सामने आप देख रहे हैं बांस का गट्ठा, इसको लेके चलता हूँ मैं। तो मस्त प्यारा मौसम अभी बना हुआ है, आप देख सकते हैं। तो देखिए दोस्तों दीपक भाई कैसे यहाँ, ये हमारा गधेरा आता है, एक ऊपर से गधेरा आता है बारिशों के टाइम में, और एकदम पैक हो चुका है, ये नीचे झाड़ियों के बीच में चला गया है और इसने खोज रखा है।
इधर बहुत अच्छा स्रोत मिला है भाई।
अच्छा वाला है, अच्छा स्रोत इसने ढूंढ रखा है। नीचे देखिए, मैं थोड़ा जूम करूँगा, ये देखिए।
और इसको हम ना पत्थर ही पत्थर पर काट के ना एक टैंकी बनाएंगे जिससे पानी रुक जाएगा।
तो बढ़िया स्रोत हमने यहाँ पर देख लिया।
ये
तो गर्मियों के टाइम में हमें बढ़िया यहाँ से स्रोत पानी का मिल जाएगा, तो दिक्कतें कम हो जाएंगी। बहुत है, ये देखिए।
हाँ बहुत। इसको ऐसे काटेंगे ना पूरी इसी की, मतलब ये रॉक पे ही दीवार बना देंगे हम, ये इस पर पत्थर पे, क्यों टैंकी बना देंगे वो।
चल ठीक। तो नीचे से निकलना है, वहाँ थोड़ा पोजीशन ठीक नहीं है, तो नीचे से एकदम निकल चुका है दीपक भाई। तो हम अभी मस्त जंगलों के बीच में, ये हमारे घर का एरिया है, मस्त जंगल है। तो निकलते हैं हम घर की तरफ। मुझे ले जाना है, उधर रखा है सामने बांस का गट्ठा, तो उसको ले जाते हैं।
दोस्तों फाइनली पहाड़ों पर होने लगी है मस्त वाली शाम। आप देख सकते हैं बारिश तो आज हुई नहीं और मौसम सुबह से ही बना हुआ है। 2-3 दिन की बारिश होने से काफ़ी ठंडा हो रहा है। अब देखते हैं कल फिर से बारिश हो पाती है या नहीं हो पाती है और मौसम कैसा रहता है ये हमें कल ही पता चलेगा। तो दोस्तों हम लोग बाहर ही बैठे हुए थे, सामने आग जल रही है मस्त, और सामने में अमित भाई देखिए आलू काट रहा है, भिंडी काट दी और प्याज लहसुन यहाँ पर काट दिया। तो बाहर ही आग पे हम सब्जी बनाने वाले हैं अभी। तो सारा जुगाड़ हम यहाँ पर बना रहे हैं, उसके बाद हम यहाँ पे आग में ही मस्त तरीके से आलू और भिंडी की सब्जी बनाने वाले हैं। तो मैं आपको अभी दिखाऊंगा।
पहाड़ी शॉपिंग वो नाइट में लो हो सका फिर
फाइनली दोस्तों थोड़ी देर में हमारी सब्ज़ी तैयार हो जाएगी। तो ये था हमारा दिन भर का ब्लॉग और ऐसी होती है हमारी पहाड़ों में नॉर्मल सी लाइफ। उम्मीद है आप लोगों को ब्लॉग पसंद आया होगा। तो मिलते हैं अपने अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद। चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं सब्सक्राइब जरूर करना यार।